श्री रामकृष्ण वचनामृत के अगले भाग को प्रारंभ करते हैं। श्री रामकृष्ण आराम से भक्तों के साथ बैठे हुए हैं। बंकिम आए हैं। बंकिम को देखकर अधर कहते हैं कि महाराज जी, ये बड़े विद्वान हैं। इन्होंने अनेक पुस्तकें लिखी हैं। आपको देखने आए हैं। इनका नाम है बंकिम बाबू। श्री रामकृष्ण कहते हैं, बंकिम, तुम फिर किसके भाव में बंकिम अर्थात टेढ़े हो भाई? बंकिम हँसते हुए कहते हैं, जी महाराज, जूते की चोट से, साहब के जूते की चोट से टेढ़ा हूँ। श्री रामकृष्ण कहते हैं, नहीं जी, श्री कृष्ण प्रेम से बंकिम बने थे। श्रीमती राधा के प्रेम से त्रिभंग हुए थे। कृष्ण रूप की व्याख्या कोई कोई करते हैं कि श्री राधा के प्रेम से त्रिभंग। काला क्यों है जानते हो? और साढ़े तीन हाथ उतने छोटे क्यों हैं? जब तक ईश्वर दूर है, तब तक काले दिखाई देते हैं। जैसा समुद्र का जल दूर से नीला दिखता है। समुद्र के जल के पास जाने से और हाथ में उठाने से फिर जल काला नहीं रहता। उस समय बहुत साफ़ सफ़ेद दिखता है। सूर्य दूर है, इसलिए छोटा दिखता है। पास जाने पर फिर छोटा नहीं रहता। ईश्वर का स्वरूप ठीक जान लेने पर फिर काला भी नहीं रहता, छोटा भी नहीं रहता। यह बहुत दूर की बात है। समाधि मग्न न होने से उन्हीं की सब लीला है, यह समझ में नहीं आता। मैं तुम है, तब तक नाम रूप भी है, उन्हीं की सब लीला है। मैं तुम जब तक रहते हैं, तब तक वे अनेक रूपों में प्रकट हो जाते हैं। श्री कृष्ण पुरुष हैं, श्रीमती राधा उनकी शक्ति है, आद्या शक्ति, पुरुष और प्रकृति। युगल मूर्ति का अर्थ क्या है? पुरुष और प्रकृति अभिन्न है, उनमें भेद नहीं है। पुरुष प्रकृति के बिना नहीं रह सकता, प्रकृति भी पुरुष के बिना नहीं रह सकती। एक का नाम करने से ही दूसरे को उसके साथ ही समझना होगा। जिस प्रकार अग्नि और उसकी दाहिका शक्ति, दाहिका शक्ति को छोड़कर अग्नि का चिंतन नहीं किया जा सकता और अग्नि को छोड़कर दाहिका शक्ति का भी चिंतन नहीं किया जा सकता। इसलिए युगल मूर्ति में श्री कृष्ण की दृष्टि श्रीमती की ओर और श्रीमती की दृष्टि श्री कृष्ण की ओर है। श्रीमती का गौर वर्ण है बिजली की तरह। श्रीमती ने नीली साड़ी पहनी है और उन्होंने नीलकांत मणि से अंग को सजाया है। श्रीमती के चरणों में नूपुर हैं।
इसलिए श्री कृष्ण भी नुपुर पहने हैं, अर्थात प्रकृति के साथ पुरुष का अंदर तथा बाहर मेल है। ये सब बातें समाप्त हुई। अब उधर के बंकिम आदि मित्रगण अंग्रेजी में धीरे धीरे बातें करने लगे। श्री रामकृष्ण हँसते हुए बंकिम आदि से कहते हैं, क्या जी आप लोग अंग्रेजी में क्या बातचीत कर रहे हैं? अधर कहते हैं, जी इसी विषय में बात हो रही थी, कृष्ण रूप की व्याख्या की बात। श्री रामकृष्ण कहते हैं, एक कहानी की याद आने से मुझे हँसी आ रही है, सुनो कहानी कहूँ। नाई हजामत बनाने गया था। एक भद्र पुरुष हजामत बनवा रहे थे। अब हजामत बनवाते बनवाते उन्हें जरा कहीं उस तरह लग गया और उस भद्र पुरुष ने कहा कि डैम। परंतु नाई तो डैम का मतलब नहीं जानता था। जाड़े का दिन था। उसने उस तरह आदि छोड़ छाड़ कर अपनी कमीज की आस्तीन उठाकर कहा, तुमने मुझे डैम कहा, अब कहो इसका मतलब क्या है? उस व्यक्ति ने कहा, अरे तू हजामत बनाना, उसका मतलब विशेष कुछ भी नहीं है, परंतु जरा होशियारी से बनाना। नाई भी छोड़ने वाला न था, वह कहने लगा, डैम का मतलब यदि अच्छा है तो मैं डैम, मेरा बाप डैम, मेरे चौदह पुरुष डैम हैं। और डैम का मतलब यदि खराब हो तो तू डैम, तुम्हारा बाप डैम और तुम्हारे चौदह पुरुष डैम हैं। फिर केवल डैम ही नहीं, डैम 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 है। ये सुनकर सभी जोर से हंसने लगे। सभी की हँसी बंद होने पर बंकिम ने फिर बातचीत प्रारंभ की। बंकिम ने कहा, महाराज आप प्रचार क्यों नहीं करते? श्री रामकृष्ण हँसते हँसते कहते हैं, प्रचार वह सब गर्व की बातें हैं। मनुष्य तो क्षुद्र जीव है। प्रचार वे ही करेंगे जिन्होंने चंद्र सूर्य पैदा करके इस जगत को प्रकाशित किया है। प्रचार करना क्या साधारण बात है? उनके दर्शन देकर आदेश न देने तक प्रचार नहीं होता। परंतु प्रचार करने से तुम्हें कोई रोक नहीं सकता, तुम्हें आदेश नहीं मिला, फिर भी तुम बकबक करते हो। वही दो दिन लोग सुनेंगे फिर भूल जाएँगे। जैसे एक लहर, जब तक तुम कह रहे हो तब तक लोग कहेंगे, आहा अच्छा कह रहे हैं वे। तुम रुकोगे उसके बाद कहीं कुछ भी ना होगा। जब तक दूध की कढ़ाई के नीचे आग जलती रहेगी तब तक दूध खोल करके उबल उठता है। लकड़ी खींच लो, दूध भी ज्यों का त्यों नीचे उतर आता है। और साधना करके अपनी शक्ति बढ़ानी चाहिए, नहीं तो प्रचार नहीं होता। अपने सोने के लिए जगह नहीं पाता और ऊपर से शंकरा को पुकारता है। अपने ही सोने के लिए स्थान नहीं, फिर पुकारता है, अरे शंकरा आओ मेरे पास आकर सो जाओ। उस देश में हालदारों के तालाब के किनारे लोग प्रतिदिन शौच को जाते थे।
सवेरे लोग आकर देखते थे और गाली गलोच करते थे, लोग गाली देते थे, फिर भी लोगों का शौच जाना बंद नहीं होता था। अंत में मोहल्ले वालों ने अर्जी भेजकर कंपनी को सूचित किया। उन्होंने एक नोटिस लगा दिया, यहाँ पर शौच जाना या पेशाब करना मना है, जो ऐसा करेगा उसे सजा दी जाएगी। उसके बाद सब एकदम बंद, और फिर कभी कोई गड़बड़ नहीं हुई। कंपनी का हुक्म सभी को मानना होगा। उसी प्रकार ईश्वर का साक्षात्कार होने पर यदि वे आदेश दें तभी प्रचार होता है, लोक शिक्षा होती है, नहीं तो तुम्हारी बात कौन सुनेगा भाई। इन बातों को सभी गंभीर भाव से स्थिर होकर सुनने लगे। श्री रामकृष्ण कहते हैं, अच्छा आप तो बड़े पंडित हैं और कितनी पुस्तकें लिखी हैं आपने। आप क्या कहते हैं, मनुष्य का क्या कर्तव्य है, साथ क्या जाएगा, परकाल तो है ना। बंकिम कहते हैं, महाराज परकाल क्या चीज है। श्री रामकृष्ण कहते हैं, हाँ, ज्ञान के बाद और दूसरे लोक में जाना नहीं पड़ता, पुनर्जन्म नहीं होता। परंतु जब तक ज्ञान नहीं होता तब तक ईश्वर की प्राप्ति नहीं होती, तब तक संसार में लौटकर आना पड़ता है, बचने का कोई उपाय भी नहीं है, तब तक परलोक भी है। ज्ञान प्राप्त होने पर, ईश्वर का दर्शन होने पर मुक्ति हो जाती है और आना नहीं पड़ता। उबाला हुआ धान बोने से फिर पौधा नहीं होता। ज्ञान रूपी अग्नि से यदि कोई उबाला हुआ हो तो उसे लेकर और सृष्टि का खेल नहीं होता, वह गृहस्थी कर नहीं सकता, उसकी तो कामिनी कांचन में आसक्ति नहीं है। उबाले हुए धान को फिर खेत में बोने से क्या होगा। बंकिम हंसते हुए कहते हैं, महाराज हाँ, और घास पतवार से भी तो पेड़ का कार्य नहीं होता। श्री रामकृष्ण कहते हैं, परंतु ज्ञानी घास पतवार नहीं है। जिसने ईश्वर का दर्शन किया है उसने अमृत फल प्राप्त किया है, वह कद्दू फल नहीं है, उसका पुनर्जन्म नहीं होता है। पृथ्वी कहो, सूर्यलोक कहो, चंद्रलोक कहो, कहीं पर भी उसे आना नहीं पड़ता। उपमा एक देशी है, तुमने न्याय शास्त्र नहीं पढ़ा। बाघ की तरह भयानक कहने से बाघ की तरह एक भारी दुम या बड़े भारी मुख से अर्थ हो, ऐसा नहीं है। मैंने केशव सेन से वही बात कही थी। केशव ने पूछा, महाराज क्या परलोक है? मैंने न इधर बताया न उधर। कहा, कुम्हार लोग मिट्टी के बर्तन बनाकर सूखने के लिए बाहर रखते हैं।
उनमें पक्के बर्तन भी हैं और फिर कच्चे बर्तन भी। कभी कोई जानवर आकर उन्हें कुचल कर चले जाते हैं। पक्के बर्तन टूट जाते हैं, पर कुम्हार उन्हें फेंक देता है। परंतु कच्चे बर्तन टूट जाने पर उन्हें कुम्हार फिर घर में लाता है, लाकर पानी मिलाता है और उसे गीला करके रगड़ कर फिर चाक पर चढ़ाता है और नया बर्तन बना लेता है, छोड़ता नहीं है। इसीलिए केशव ने कहा, जब तक कच्चा रहेगा तब तक कुम्हार नहीं छोड़ेगा, जब तक ज्ञान प्राप्त नहीं होता, जब तक ईश्वर का दर्शन नहीं मिलता, तब तक कुम्हार फिर चाक पर डालेगा, छोड़ेगा नहीं। अर्थात लोट लोट कर इस संसार में आना पड़ेगा, छुटकारा नहीं है। उन्हें प्राप्त करने पर तुम मुक्ति पा सकते हो। तब कुम्हार छोड़ देता है, क्योंकि उसके द्वारा माया की सृष्टि का कोई काम नहीं होता। ज्ञानी माया के परे चले गए हैं, वे फिर माया के संसार में क्या करेंगे? परंतु किसी किसी को वे माया के संसार में रख देते हैं, लोक शिक्षा के लिए, लोगों को शिक्षा देने के लिए। ज्ञानी विद्या माया का सहारा लेकर रहते हैं, ईश्वर ही अपने काम के लिए उन्हें रख छोड़ते हैं, जैसे शुकदेव, शंकराचार्य इत्यादि। अच्छा, आप क्या कहते हैं कि मनुष्य का कर्तव्य क्या है? बंकिम कहते हैं, यदि आप पूछते ही हैं तो उसका कर्तव्य है आहार, निद्रा, मैथुन। श्री रामकृष्ण विरक्त होकर, ओह, तुम क्या बात करते हो? तुम दिन रात जो करते हो वही तुम्हारे मुख से निकल रहा है। लोग जो कुछ खाते हैं उसी की डकार आती है। मूली खाने पर मूली की डकार आती है, नारियल खाने पर नारियल की डकार आती है। कामिनी कांचन में दिन रात रहते हो और फिर वही बात मुख से निकल रही है। केवल विषय का चिंतन करने से हिसाब ही स्वभाव बन जाता है, मनुष्य कपटी बन जाता है। ईश्वर का चिंतन करने पर सरल होता है। ईश्वर का साक्षात्कार होने पर ऐसी बातें कोई नहीं कहेगा। यदि ईश्वर का चिंतन न हो, यदि विवेक वैराग्य न हो, तो केवल विद्वत्ता रहने से क्या होगा भाई? यदि कामिनी कांचन में मन रहे तो केवल पंडिताई से क्या होगा? गिद्ध बहुत ऊंचा उड़ता है, परंतु दृष्टि उसकी केवल मरघट पर ही रहती है। पंडित जी अनेक पुस्तकें शास्त्र पढ़ते हैं, श्लोक झाड़ सकते हैं, कितनी ही पुस्तकें लिखते हैं, परंतु औरत के प्रति आसक्त हैं, धन और मान को सार समझते हैं। वह फिर कैसा पंडित? ईश्वर में यदि मन न रहा तो फिर क्या पंडित और क्या उसकी पंडित आई?
कोई कोई समझते हैं कि ये लोग केवल ईश्वर ईश्वर कर रहे हैं, पागल हैं ये। ये लोग बोरा गए हैं। हम कैसे चालाक हैं, कैसे सुख भोग रहे हैं। धन, सम्मान, इंद्रिय सुख सब कुछ है। कौआ भी समझता है मैं बड़ा चालाक हूँ, परंतु सवेरे उठकर ही दूसरों की विष्ठा खाता है। कौवों को नहीं देखते हो कितनी ऐठ के साथ घूमते फिरते हैं, बड़े सयाने हैं। जो लोग ईश्वर का चिंतन करते हैं, विषय में आसक्ति, कामिनी कांचन में प्रेम, ये दूर करने के लिए दिन रात प्रार्थना करते हैं। जिन्हें विषय का रस कड़वा लगता है, हरिपाद पद्म की सुधा को छोड़कर जिन्हें और कुछ भी अच्छा नहीं लगता, उनका स्वभाव हंस का सा होता है। हंस के सामने दूध जल मिलाकर रखो, जल छोड़कर दूध पी जाएगा। हंस की चाल देखी है, एक और सीधा चला जाएगा और शुद्ध भक्ति की गति भी केवल ईश्वर की ओर ही रहती है। वह और कुछ नहीं चाहता, उसे और कुछ भी अच्छा नहीं लगता। आप कुछ बुरा न मानिएगा। बंकिम कहते हैं, जी मैं यहाँ मीठी बातें सुनने थोड़ी आया हूँ, आपकी सत्य बातें सुनने आया हूँ। श्री रामकृष्ण कहते हैं, कामिनी कांचन ही संसार है, इसी का नाम माया है। ईश्वर को देखने तथा उसका चिंतन नहीं करने देते ये। एक दो बच्चे होने पर स्त्री के साथ भाई बहन के सदृश रहना चाहिए और आपस में सदा ईश्वर की बातचीत करनी चाहिए। इससे दोनों का ही मन उसकी ओर जाएगा और स्त्री धर्म की सहायक होगी। पशु भाव न मिटने पर ईश्वर के आनंद का आस्वादन हो नहीं सकता। ईश्वर से प्रार्थना करनी चाहिए कि जिससे पशु भाव दूर हो। व्याकुल होकर प्रार्थना, वे अंतर्यामी हैं, अवश्य ही सुनेंगे यदि प्रार्थना आंतरिक हो। फिर कांचन, मैंने पंचवटी में गंगा के किनारे पर रुपया मिट्टी, रुपया मिट्टी, मिट्टी ही रुपया, रुपया ही मिट्टी कहकर दोनों जल में फेंक दिए थे। बंकिम ने कहा, रुपया मिट्टी? महाराज, चार पैसे रहें तो गरीब को दिए जा सकते हैं, दान किया जा सकता है। रुपया यदि मिट्टी है तो फिर दया परोपकार कैसे होगा? श्री रामकृष्ण कहते हैं, दया परोपकार, तुम्हारी क्या शक्ति है कि तुम परोपकार करो? मनुष्य का इतना घमंड, परंतु जब सो जाता है तो यदि कोई खड़े होकर उसके मुख में पेशाब भी कर दे तो पता नहीं लगता। उस समय अहंकार, गर्व, दर्प कहां जाता है? संन्यासी को कामिनी कांचन का त्याग करना पड़ता है, उसे फिर वह ग्रहण नहीं कर सकता। थूक को फेंक कर फिर उसे चाटना नहीं चाहिए। संन्यासी यदि किसी को कुछ देता है तो वह ऐसा नहीं समझता कि उसने स्वयं दिया।
दया ईश्वर की है, मनुष्य बेचारा क्या दया करेगा? दान आदि सभी राम की इच्छा पर निर्भर है। यथार्थ संन्यासी मन से भी त्याग करता है, बाहर से भी त्याग करता है। वह गुड़ नहीं खाता, उसके पास गुड़ रहना भी ठीक नहीं। पास गुड़ रहते ही यदि वह कहे कि न खाओ तो लोग सुनेंगे नहीं। गृहस्थ लोगों को रुपयों की आवश्यकता है, क्योंकि स्त्री बच्चे हैं, उन्हें संचय करना चाहिए। स्त्री बच्चों को खिलाना होगा। संचय नहीं करेंगे केवल पंछी और दरवेश अर्थात चिड़िया और संन्यासी। परंतु चिड़िया के बच्चे होने पर वह मुख में उठाकर खाना लाती है, उसे भी उस समय संचय करना पड़ता है। इसीलिए गृहस्थ लोगों को धन की आवश्यकता है। परिवार का पालन पोषण करना चाहिए। गृहस्थ लोग यदि शुद्ध भक्त हों तो अनासक्त होकर कर्म कर सकते हैं। वह कर्म का फल, हानि, लाभ, सुख, दुख ईश्वर को समर्पित करता है और उनसे दिन रात भक्ति की प्रार्थना करता है और कुछ भी नहीं चाहता। इसी का नाम है निष्काम कर्म, अनासक्त होकर कर्म करना। संन्यासी के सभी कर्म निष्काम होने चाहिए, परंतु संन्यासी गृहस्थी की तरह विषय कर्म नहीं करता। गृहस्थ व्यक्ति निष्काम भाव से यदि किसी को कुछ दान दे तो वह अपने ही उपकार के लिए होता है, परोपकार के लिए नहीं। सर्वभूतों में हरि विद्यमान है, उन्हीं की सेवा होती है। हरि सेवा होने से अपना ही उपकार हुआ, परोपकार नहीं। यही सर्वभूतों में हरि की सेवा है, केवल मनुष्य की नहीं। जीव जंतुओं में भी हरि की सेवा यदि कोई करे और यदि वह मान यश मरने के बाद स्वर्ग न चाहे, जिनकी सेवा कर रहा है उनसे बदले में कोई उपकार न चाहे, इस प्रकार यदि सेवा करे तो उसका निष्काम कर्म अनासक्त कर्म होता है। इस प्रकार निष्काम कर्म करने पर उसका अपना कल्याण होता है। इसी का नाम कर्मयोग है। यह कर्मयोग भी ईश्वर को प्राप्त करने का उपाय है, परंतु यह मार्ग है बड़ा कठिन, कलयुग के लिए नहीं है। इसलिए कहता हूं, जो व्यक्ति अनासक्त होकर इस प्रकार के कर्म करता है, दयादान करता है, वह अपना ही भला करता है, दूसरों का उपकार, दूसरों का कल्याण, यह सब ईश्वर करते हैं, जिन्होंने जीव के लिए चंद्र, सूर्य, माँ बाप, फल फूल, अनाज पैदा किया है। पिता आदि में जो स्नेह देखते हो वह उन्हीं का स्नेह है। जीव की रक्षा के लिए ही उन्होंने यह स्नेह दिया है।
दयालु के भीतर जो दया देखते हो, वह उन्हीं की दया है। उन्होंने असहाय जीव की रक्षा के लिए दी है। तुम दया करो या न करो, वे किसी न किसी उपाय से अपना काम करेंगे ही। उनका काम रुका नहीं रह सकता। इसलिए जीव का कर्तव्य क्या है? वह यह है कि उनकी शरण में जाना, जिससे उनकी प्राप्ति हो, उनका दर्शन हो, उसी के लिए व्याकुल होकर उनसे प्रार्थना करो। और दूसरा क्या? शंभु ने कहा था, मेरी इच्छा होती है कि अनेक दवाखाने अस्पताल बनवा दूँ, इससे गरीबों का बहुत उपकार होगा। मैंने कहा, हाँ, अनासक्त होकर यदि करो तो बुरा नहीं है, परंतु ईश्वर पर आंतरिक भक्ति न रहने पर अनासक्त बनना बड़ा कठिन है। फिर अनेक काम बढ़ा लेने से न जाने किधर से आसक्ति आ जाती है, पता नहीं लगता। मन में सोचता हूँ कि निष्काम भाव से काम कर रहा हूँ, परंतु संभव है यश की इच्छा हुई, ख्याति प्राप्त करने की इच्छा हुई। फिर जब अधिक कर्म करने को जाता है तो कर्म की भीड़ में ईश्वर को भूल जाता है और कहा, शंभु, तुमसे एक बात पूछता हूँ, यदि ईश्वर तुम्हारे सामने आकर प्रकट हो तो क्या तुम उनसे कुछ दवाखाने या अस्पताल मांगोगे या स्वयं उन्हें मांगोगे? उन्हें प्राप्त करने पर और कुछ भी अच्छा नहीं लगता। मिश्री का शरबत पीने पर फिर गुड़ अच्छा नहीं लगता। जो लोग अस्पताल दवाखाने खोलेंगे और इसी में आनंद अनुभव करेंगे, वे भी भले आदमी हैं, परंतु उनकी श्रेणी अलग है। जो शुद्ध भक्त हैं, वह ईश्वर के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं चाहता। अधिक कर्म के बीच में यदि वह पड़ जाए तो व्याकुल होकर प्रार्थना करता है, हे ईश्वर, दया करके मेरा कर्म कर दो, नहीं तो जो मन रात दिन तुम्ही में लगा रहेगा, वह मन व्यर्थ में इधर उधर खर्च हो रहा है। उसी मन से विषय का चिंतन किया जा रहा है। शुद्धा भक्ति की श्रेणी अलग ही होती है। ईश्वर वस्तु है, बाकी सब अवस्तु। यह बुद्धि न होने पर शुद्धा भक्ति नहीं होती। यह संसार अनित्य है, दो दिन के लिए है, और इस संसार के जो कर्ता हैं वे ही सत्य हैं, नित्य हैं। यह ज्ञान न होने पर शुद्धा भक्ति नहीं होती। जनक आदि ने आदेश पाने पर ही कर्म किया है। इसलिए अनासक्त होकर यदि कर्म कर पाओ तो ठीक है, फिर आसक्ति नहीं होगी, तुम फंसोगे नहीं इस माया के जाल में।
यदि तुम अनासक्त होकर कर्म नहीं करोगे और सोचोगे कि मैं दान, सेवा, पुण्य, परोपकार कर रहा हूँ, तो धीरे धीरे तुम्हारे अंदर आसक्ति किसी न किसी छिद्र से घुस जाएगी और जिस छिद्र से आसक्ति घुसेगी उसका तुम्हें पता भी नहीं लगेगा और तुम धीरे धीरे माया के पाश में बंध जाओगे। इसलिए अनासक्त होकर कर्म करो। कामिनी कांचन में रहो तो ध्यान पूर्वक रहो, तभी मुक्त हो पाओगे। इस प्रकार श्री रामकृष्ण वचनामृत का यह भाग संपूर्णता को प्राप्त होता है। शेष अगले अंक में।